Hello guys, welcome back to our channel Bioranker. Welcome back students. तो यहाँ पर हम एक इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने वाले हैं जो है Fig और wasp के बीच में, यानी कि जो अंजीर का ट्री होता है और बर यानी कि वास्प जो इंसेक्ट होता है उनके बीच में इंटरेस्टिंग स्टोरी हम देखने वाले हैं। इनके बीच में सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है, यानी कि इस तरह का एसोसिएशन जिनमें दोनों को क्या होता हो, लाभ होता हो, प्रॉफिट होता हो, इस तरह के एसोसिएशन को हम क्या कहते हैं, सिम्बायोटिक एसोसिएशन कहते हैं। तो इस स्टोरी को आपको बहुत अच्छे से समझना है, आपको दो से तीन मिनट में ये स्टोरी बहुत अच्छे से दिमाग में आपके बैठ जाएगी। तो देखिए, समझना है चीज़ों को। Fig क्या है, एक अंजीर का ट्री होता है, तो इसको क्या होता है, पोलिनेशन की जरूरत होती है, यानी कि परागण पोलिनेशन करवाने की जरूरत होती है। पोलिनेशन का मतलब आप जानते हैं कि एंथर से स्टिग्मा तक जो पोलन ग्रेन्स का पहुंचाना होता है। तो यहां पर अंजीर के ट्री को पोलिनेशन की जरूरत होगी, होती है ताकि वो क्या कर सके और ज्यादा फ्रूट्स और फल दे सके, तो इस वजह से उसको पोलिनेशन की जरूरत होती है। वहीं जो वास्प होता है, यानी कि वास्प एक इंसेक्ट है, तो इंसेक्ट जो होता है उसको अपने एग के डिपोजिशन की जरूरत होती है कि वो अपने अंडे जो है वो कहीं ना कहीं जाके डाल दे और वो सुरक्षित रह जाए। तो ये एक्चुअल में जो एसोसिएशन शुरू होता है, कोई सा भी एसोसिएशन या कोई सा भी संबंध हो, ये कब शुरू होता है, जब किसी ना किसी को रिक्वायरमेंट, उनकी जरूरतें हो और जरूरतें की जो पूर्ति कर सकेगा उसके साथ आपस में क्या कर लेते हैं, मेल। ऐसा हमारी ह्यूमन प्रवृत्ति में भी होता है। आज भी देखो कोई सा भी बिजनेस स्टार्ट होता है तो इसी प्रकार से होता है, पहले रिक्वायरमेंट देखी जाती है, उसके बाद उसकी पूर्ति की जाती है। यही सेम चीज यहां पर होती है कि अंजीर को क्या होती है, इसको पोलिनेशन की रिक्वायरमेंट होती है और वास्प ट्री को अपने अंडे ऐसी जगह पर देना होता है जो कि सुरक्षित हो, उसके अंडे अंडे के देखभाल कोई कर सके। इस प्रकार से दोनों आ, क्या करते हैं, ये अंडे आ, देने के लिए जगह जगह घूमता फिरता है, अच्छी अच्छी सुरक्षित जगह ढूंढता रहता है और ये देखता रहता है कि कौन अपना पोलिनेशन करवा सके। तो ऐसे में क्या होता है, इसको इस तरीके से ढूंढते ढूंढते एक अच्छी जगह मिलती है जो होती है अंजीर का, यहाँ पर जो फ्रूट होता है उसके अंदर जाके क्या करता है, अपने अंडे को देता है। तो अंजीर का जो फ्रूट होता है उसके अंदर क्या करता है, ये अपने अंडे को देता है और वहां पर अंडे जो होते हैं लगातार क्या करते हैं, बढ़ते रहते हैं। अंडे जो अंजीर का फ्रूट होता है उसके अंदर छोटे-छोटे बीज होते हैं, सीड्स होते हैं, और ये सीड्स जो होते हैं ये इसके जो ग्रोविंग लार्वा होते हैं, जो एग के जो लार्वा ग्रो होते हैं, इसके ग्रोविंग लार्वा, उनको न्यूट्रिशन पोषण देने का काम कौन करते हैं, उसके छोटे-छोटे बीज जो होते हैं फ्रूट के अंदर वो करते हैं। तो ये आपको बहुत अच्छे से चीजें याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो यहां पर आपको याद रखना है। पहली चीज ये कि ये इस प्रकार का जो एसोसिएशन होता है ये ऑब्लिगेट एसोसिएशन होता है, यानी कि अगर एक नहीं होगा, अगर यहां पर वास्प नहीं होगा तो वास्प के बिना Fig यानी कि अंजीर का ट्री जो है वो डेवलप नहीं हो सकता है, क्योंकि ये कैसा ऑब्लिगेट ऑब्लिगेट एसोसिएशन होता है, यानी कि एक दूसरे पर पूरी तरह से इनका जीवन चक्र जो होता है, लाइफ साइकिल जो होती है वो निर्भर करती है।
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है कि ये स्पेसीज स्पेसिफिक रिलेशनशिप होता है, यानी कि अगर आपने मान ली कि जो, आ, वास्प या अंजीर की एक पर्टिकुलर स्पीसीज ही आपस में एसोसिएशन कर सकती है। हमने ऐसा मान लिया कि एक Fig हमारा यही है और वास्प की दूसरी स्पीसीज कोई सी ले ली हमने, तो वो यहाँ पर क्या नहीं कर पाएगी, इस प्रकार का पोलिनेशन नहीं कर पाएगी, यानी कि ये स्पीसीज स्पेसिफिक होता है। ये इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है। और ये किस वजह से होता है, रिक्वायरमेंट की वजह से डेवलप होता है, क्योंकि एक को पोलिनेशन की जरूरत होती है और दूसरे को जरूरत होती है अपने अंडे सुरक्षित जगह में देने की। तो I hope कि आपको स्टोरी बहुत अच्छी आई, पसंद में आ-, आई होगी। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं नए लेक्चर में।